नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे अफगानिस्तान के सामने जो हमारा होम पे ह्यूमिलेशन हुआ उसको ऑलमोस्ट एक वीक हो चुका है एंड uh, अब सारी चीज़ें यहाँ पे बैक टू दी नॉर्मल हो चुकी है, क्योंकि AIFF की ओर से भी यहाँ पे कोई बड़ा कदम after such a big embarrassment यहाँ पे नहीं लिया गया। एक सिंपल सी छोटी सी कमेटी बना दी गई ताकि फैंस का जो यहाँ पे सोशल मीडिया पे थोड़ा सा शोर हो रहा था उसको यहाँ पे शांत कर दिया जाए, और वही हुआ। यहाँ पे फैंस भी अब शांत हो चुके हैं, कोई यहाँ पे ऐसी डिमांड अब नहीं रख रहे फैंस की ओर से सोशल मीडिया के ऊपर, तो उनको भी पता था, तो उन्होंने एक कमेटी बना दी। एंड I don't know कब ये कमेटी रिपोर्ट देगी क्या होगी, और ज़रूरत भी नहीं थी कमेटी की, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास ऐसा स्ट्रक्चर है कि वहाँ से आप कोच को चेक कर सकते थे, बट ये तो उनको पता था कि भाई फैंस को पकड़ाने के लिए भाई बना दो ताकि वो भी शांत हो जाए। एंड uh, दूसरी चीज़ यहाँ पे फैंस भी अपने रिस्पेक्टिव क्लब को सपोर्ट करने में लग चुके हैं, कोई यहाँ पे isl देख रहा है, कोई यहाँ पे यूरोपियन क्लब को सपोर्ट करने में लग चुका है, सो उन्होंने भी यहाँ पे सारी चीज़ें अब नॉर्मल कर दी हैं। तीसरी साइड यहाँ पे क्या बोलते हैं कि प्लेयर्स एंड कोच, कोच यहाँ पे अपना क्रोएशिया जा चुका है, वैकेशन मना रहा है, उनको भी कोई पड़ी नहीं है भाई जून में मैचेस है तो भाई यहाँ पे एक महीना में isl एंड I league का जो लास्ट लेग है वो देख लूँ, एंड then यहाँ पे उस तरह से प्लेयरों को सिलेक्ट करूँ या फिर उस तरह से देखूँ कि भाई कौन से जो अभी करंट टीम में भी प्लेयर है कैसे फॉर्म में है, तो वो सारी चीज़ें उनको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो वहाँ पे जाके अपना सैलरी क्या बोलते हैं कि वर्क फ्रॉम होम करेगा, आराम से एंजॉय करेगा वैकेशन एंड सारी चीज़ें होगी, और मई में आएगा एंड then जून में मैचेस खेल के टाटा बाय बाय। तो उस तरह से ही उनका भी सिनारियो है। यहाँ पे कुछ फैंस अभी भी शायद यहाँ पे ये कंसर्न ज़रूर उनको है कि भाई क्या होगा हमारे जून पे और क्या हम अभी भी क्वालिफाई कर सकते हैं, तो वो सारी सिनारियो है। उसके अलावा यहाँ पे प्लेयर्स का हम सबको पता है कि there is no reaction from them in the social media, वो भी यहाँ पे अपने रिस्पेक्टिव isl क्लब्स में यहाँ पे मैच खेलना चालू कर दिया है। वैसे आप देखिए अभी isl में जो परफॉर्मेंस आएगी उसको सोशल मीडिया पे वो रखेंगे कि हाँ भाई हार्ड विन हार्ड लक वो सारी चीज़ें होंगी, बट ये मैच जो अफगानिस्तान के सामने आपने जो किया उसका कोई उनकी ओर से अब देखिए एक भी प्लेयर का अभी तक सोशल मीडिया पे कोई यहाँ पे वो मैसेज आया नहीं है। So this is how things is going on and उनको पता है guys, AIFF players and coach को पता है कि चाहे हम कितना भी बुरा कर लें, ये फैंस बेशरम है, ये लोग हमको सपोर्ट करने आने ही वाले हैं जून में, उनको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। एंड that is why आप देखिए indian football में कभी चेंज चीज़ें हो ही नहीं रही है। This is one of the reason and this is unfortunate situation to be honest guys, because देखिए फुटबॉलिंग डिसीजन चाहे AIFF भले ही यहाँ पे इतने इनकम्पिटेंस हो कि ले ही नहीं, और वो कर, कर रहा है करंटली कि कमेटी कमेटी बनाता जा रहा है, पर जिस तरह से आप दूसरी चीज़ें जो हो रही है यहाँ पे, जिस तरह से वो हैरेसमेंट की चीज़ें और उसमें उसमें भी देखिए इतना इनकम्पिटेंसी दिखाना कि आपने कोई डिसीजन ही नहीं, नहीं लेना, और एक केस की बात नहीं है, लगातार पिछले डेढ़ साल में तीसरा केस है, और कहीं पे भी उनकी ओर से उनके पार्ट में जो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि डिसीजन बनना चाहिए वो भी वो नहीं बना पा रहे। So they are completely I I think messed up I would say. And ऐसे ही लोग यहाँ पे भरे पड़े हैं। और कल भी जो यहाँ पे ऑडियो निकल के आया, यहाँ पे क्या बोलते कि हमारी वुमेन्स कमेटी की हेड यहाँ पे वेलेंका अलमाओ का कि यहाँ पे भाई प्लेयरों को समझा रही थी, वो जो दो प्लेयर्स थी वुमेन्स फुटबॉलर कि भाई आप कैश मत करो नहीं तो आपको यहाँ पे धक्के खाने पड़ेंगे और फिर आपको कोई और क्लब लेगा नहीं। तो ये एक दूसरे को आपस में बचाते हैं। And I am really really surprise कि भाई यहाँ पे एक वुमन होके आप ऐसी सलाह दे रहे हो और एक एक ऐसी चीज़ें कर रहे हो। सो एंड वो बंदा भी अभी बेल पे छूट गया। तो देखिए लॉ एंड ऑर्डर अपनी चीज़ करे वो उसमें कोई दिक्कत नहीं, बट AIFF ने क्या काम किया कि सिर्फ उसको अभी एट the moment जब तक वो रिपोर्ट आएगी तब तक यहाँ पे बोला है कि आप फुटबॉलिंग एक्टिविटी से दूर रहिए, जबकि उनका पूरा यहाँ पे आप, आप देखिए कि हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, he has been in a wrong doings यहाँ पे हिमाचल एफ में भी उस तरह से, तो इससे बंदों को यहाँ पे उन्होंने भरा पड़ा है और उसमें सपोर्ट करते हैं ऐसे भाई वेलेंका अलमाओ जैसे बंदे बंदी। तो I think it's it's a very very shocking thing to see भाई सच, मतलब I think surprise भी, अब तो मैं सरप्राइज भी नहीं होता टू बी ऑनेस्ट इस तरह की चीज़ें देख के। Let me know guys आप क्या सोचते हो कमेंट सेक्शन में बताइए गाइस, क्योंकि ऐसे ही फुटबॉल यहाँ पे इंडिया में रन हो रहा है and this is why we are worst country in the footballing, simple as that. यही रीज़न है ना तो आपकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कोई यहाँ पे उस तरह के बंदे हैं जो right person with the knowledge. यहाँ पे बस ऐसे ही लोग आके कमेटी में मेंबर बन जाते हैं, ये कर जाते हैं एंड अपने क्या बोलते हैं जेब भरते रहते हैं, सिंपल सी बात वो है। ए, तो this is how football is going in India to be honest. This is a very sad situation but this is a reality guys. अब बात करते हैं यहाँ पे isl की, क्योंकि isl में भी कल एक धमाकेदार मुकाबला हुआ एंड जो अनएक्सपेक्टेड था वो हुआ। यहाँ पे Mohun Bagan को उनके ही होम पे Chennaiyin FC ने भाई इंजरी टाइम में गोल मार के भाई थ्री टू से हराया। And what a game, what a game, brilliant game भाई। वो irfan yadwad का भाई लास्ट में जो गोल आया है इनक्रेडिबल भाई, काउंटर पे जबरदस्त। और विशाल कैथ के लिए I think this is a worst game of this season. एक सेव जो उसने किया वो वर्ल्ड क्लास था, तो दोनों चीजें उसके लिए इस मैच में आ गई कि वर्ल्ड क्लास सेव भी उसने इस मैच में कर दिया एंड वो I think मरे का जो हेडर था I think उसको, एंड उसके लिए यहाँ पे जिस तरह से उसकी डिसीजन मेकिंग थी आज, I think वो काफी ज्यादा क्वेश्चनेबल थी। फर्स्ट गोल में भी मरे का जो शॉट था उसको थोड़ा सा डिफ्लेक्ट हुआ था, बट जिस क्वालिटी के कीपर है यहाँ पे विशाल कैथ उससे वो सेव हो सकता था। एंड तीसरा गोल भी जिस तरह से उन्होंने यहाँ पे क्या बोलते कि उनको पीछे जाना चाहिए था, but he goes you can say कि फॉरवर्ड एंड वहाँ पे उन्होंने गलती की। जिस तरह से भी इरफान यादव ने वो टच लिया एंड वहाँ से फिर जिस जैसे उनको मूव पास किया तब से तो हंड्रेड परसेंट श्योर हो चुका था कि भाई गोल आएगा ही आएगा। देखिए Mohun Bagan ने स्टार्ट अच्छी की थी, first half I think they played very well. First half में भी एक आध दो चांस चेन्नई ने बनाए, but I think overall first half आप बोल सकते हैं कि भाई Mohun Bagan ने डोमिनेट किया। एंड जिस तरह से वो भाई जॉनी काको का गोल आया and brilliant buildup from the Liston Colaco left side पे जिस तरह से उन्होंने ट्रिकरी दिखाई, I think that was a brilliant goal, one nil की लीड थी। बट सेकंड हाफ में I think totally situation आप बोल सकते हैं कि चेंज हो गई यहाँ पे 180 डिग्री, और यहाँ पे Chennaiyin FC ने बेटर फुटबॉल खेली, particularly after 60 minute I think they have been really brilliant. उस बीच यहाँ पे पेनल्टी भी मिली थी यहाँ पे इंजरी टाइम में, क्या बोलते हैं कि Mohun Bagan को, जहाँ पे पेत्रादोस ने उसको इजीली कन्वर्ट कर लिया। वहाँ पे मुखर्जी साहब ने फिर से गलती की थी, थोड़ा सा सॉफ्ट पेनल्टी उसको बोल सकते हैं, बट उससे यहाँ पे Mohun Bagan टू टू यहाँ पे वापसी कर चुकी थी। लेकिन आई थिंक इंजरी टाइम में जिस तरह से मैंने बोला कि irfan yadwad का गोल आया and what a victory for Owen Coyle side. उसके बाद भी देखिए इंजरी टाइम में वो गोल आने के बाद भी यहाँ पे दो बढ़िया चांस यहाँ पे क्या बोलते हैं कि Mohun Bagan को बनाए थे। आई थिंक एक तो अरमांदो सादिको का वो हेडर था एंड दूसरा एक उसके बाद भी एक ऐसा ही हेडर था। बट देवाजीत भाई what a goal keeping from, I think he is a उसको मतलब उसकी एबिलिटी वही है शॉर्ट स्टॉपिंग की, एंड आज उसने भाई करके दिखाया वो जिस तरह से भाई Chennaiyin FC के लिए कुछ जो चांसेस उन्होंने यहाँ पे सेव किए हैं, इनक्रेडिबल सेव्स। तो Chennaiyin FC जो लग रहा था, मैंने कल भी बोला था कि भाई भले ही यहाँ पे अभी टेबल से यहाँ पे क्या बोलते हैं कि बॉटम सेकंड टीम है, बट यहाँ पे उनके पास अभी भी मौका है। एंड देखिए आप वो यहाँ अब सीधे नाइन्थ प्लेस पे आ गए। तो एट द मोमेंट अगर आप अगर remaining matches wise and point wise देखें तो Punjab and Chennai has the highest possibilities कि वो यहाँ पे प्लेऑफ में उन दोनों में से कोई एक जा सकते हैं, अगर वो दोनों अपने रिमेनिंग मैचेस जीत जाते हैं तो। तो बाकी टीमों के लिए यहाँ पे Bengaluru FC, North East United, East Bengal, इन सब के लिए और जमशेदपुर, इन सब के लिए यहाँ पे ये दोनों टीमें खतरे का घंटी बन सकती है। एंड चेन्नई के दो तीन में से दो मैच अभी होम पे है। So I think now it's totally you can say कि interesting situation in the sixth position race. And दूसरी साइड यहाँ पे Mohun Bagan ने भाई मुंबई सिटी को एक बढ़िया एडवांटेज यहाँ पे, या फिर आई वुड से कि एक, एक, अ, क्या बोलते हैं कि, अ, थोड़ा सा सांस लेने का मौका दे दिया है with that you can say कि पॉइंट ड्रॉप। तो अब यहाँ पे Mohun Bagan के लिए सिंपल सा इक्वेशन है कि अगर उनको शील्ड जीतना है देन उनको तीनों ही मैच जीतने पड़ेंगे, और जो मुंबई सिटी वाला मैच है वो तो कैसे भी करके जीतना पड़ेगा। दूसरी साइड अगर हम बात करें तो भाई आज मुंबई सिटी का मैच है अगेंस्ट Hyderabad FC, अवे में खेल रही है मुंबई सिटी। एंड पीटर क्रेटकी ने भी बोला कि चाहे भले ही Hyderabad FC bottom rank team हो, लेकिन यहाँ पे हमने isl में देखा है कि कोई भी टीम किसी भी टीम को हरा सकती है, चाहे टेबल टॉप पे आप क्यों ना बैठे हो, आपको हार का स्वाद मिल सकता है। तो we have to be ready. And एक चीज़ यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है कि जब आप ब्रेक के बाद आते हो तो जो आप, आपका एक मोमेंटम होता है वो थोड़ा ना कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या बोलते हैं कि वो होता है। तो एक ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप देखिए कि जो ब्रेक के बाद आप स्टार्ट करें वो यहाँ पे विनिंग पॉजिटिव नोट के साथ करें। सो उनके लिए भी काफ़ी क्रूशियल गेम। एंड, uh, यहाँ पे याकूब, uh, होइतस भी इस मैच में यहाँ पे जुड़ जाएंगे, तो लेट से उनको क्या गेम टाइम मिलता है वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग सा रहेगा। दूसरी साइड हैदराबाद में प्रॉमिसिंग फुटबॉल खेल रही है अंडर सिंह, तो यहाँ पे यंगस्टर काफ़ी अच्छा यहाँ पे फाइट पुटअप कर रहे हैं, यहाँ पे रिजल्ट यहाँ पे उन्होंने कुछ मैच में प्रोड्यूस किए। So overall I think it will be interesting match between Hyderabad FC and Mumbai City. I think एक अटैकिंग गेम मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। आई थिंक यहाँ पे ज़्यादा आपको उतना यहाँ पे डिफेंसिव गेम नहीं दिखेगा, but I am expecting a two one victory for the Mumbai City FC. Let me know guys आपका क्या प्रेडिक्शन है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। एंड अब ये जो शील्ड रेस है आई थिंक वो फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को ही डिसाइड होगी, मेरे को तो ये लग रहा है। लेट मी नो गाइस आप क्या सोचते हो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।